बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान की फिल्म जवान से BJP ने Congress का दिलचस्प कनेक्शन जोड़ा है। पार्टी ने कहा है कि जवान फिल्म यूपीए शासन के दुखद पॉलिटिकल हिस्ट्री की याद दिलाती है। BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता गौरव भाटिया ने फिल्म का एक पोस्ट बुधवार को माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स पर शेयर किया है। इसमें उन्होंने लिखा है कि हमें Jawan Movie के जरिए 2004 से 2014 तक यूपीए शासन की करप्ट और पॉलिसी पैरालिसिस वाली Congress सरकार को एक्सपोज करने के लिए शाहरुख खान को धन्यवाद देना चाहिए। उन्होंने सोशल Media पर लिखा, यूपीए 2 शासन के दौरान CWG, 2G, Colgate जैसे घोटाले 2009 से 2014 के बीच हुए। वहीं वर्तमान नरेंद्र मोदी सरकार का पिछले 9.5 सालों का रिकॉर्ड बिल्कुल क्लीन है, कोई भ्रष्टाचार नहीं है। गौरव भाटिया ने कहा कि शाहरुख खान ने जवान फिल्म में कहा है कि हम जवान हैं, अपनी जान हजार बार दांव पर लगा सकते हैं, लेकिन सिर्फ देश के लिए, तुम्हारे जैसे देश बेचने वालों के लिए हरगिज नहीं। ये गांधी परिवार के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। सोशल Media पोस्ट में उन्होंने ये भी दावा किया है कि कम से कम 1.6 लाख किसानों ने Congress शासन के दौरान खुदकुशी की है, जबकि वर्तमान एनडीए सरकार ने पीएम किसान सम्मान निधि के जरिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस यानी एमएसपी लागू किया। 11 करोड़ किसान परिवारों के खाते में सीधे तौर पर 2.55 लाख करोड़ रुपए ट्रांसफर किए गए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि Congress शासन ने पहले लिया गया लोन नहीं चुकाने वाले अपने डिफॉल्टिंग दोस्तों को दोबारा लोन दिया। पहले का लोन नहीं चुकाने वाले भगौड़े दोस्त विजय माल्या को लोन दिया। इसके लिए तब के पीएम मनमोहन सिंह जी को भी धन्यवाद। जवान फिल्म का पोस्टर शेयर करते हुए गौरव ने कहा कि धन्यवाद शाहरुख खान, पीएम मोदी जी के नेतृत्व में ये मुद्दे अब पास्ट की बात हो गई है। फिल्म जवान दर्शकों को खूब भा रही है। 7 सितंबर को रिलीज हुई इस फिल्म ने अच्छी कमाई भी की है। आपको बता दें, जवान में लगातार कुछ जो ज़मीनी स्तर के मुद्दे हैं उन्हें उठाया गया है और जिस तरीके से किसान जो है वो खुदकुशी करते हैं और किस तरीके से महंगाई ने देश की जनता की कमर तोड़ दी है, उन मुद्दों को उठाया है। बहरहाल इस Jawan Movie को लेकर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए cliQ India.